Chopra NEET P G information YouTube channel पर मैं Harsahay chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। मेरे प्यारे डॉक्टर्स, Supreme Court में आंसर की और नॉर्मलाइजेशन को लेकर के केस फाइल हो गया है। आज इस वीडियो में चर्चा करेंगे कि क्या है ये Matter और Next हियरिंग कब हो सकती है इसकी। इसके साथ साथ ही मैं आपको ये बताऊंगा कि आप कैसे जानेंगे कि आपको कौन सी रैंक पर कौन सी ब्रांच में कौन सा कॉलेज मिलेगा, उसकी fees क्या रहेगी, स्टाइफंड क्या मिलेगा, कट ऑफ क्या रहेगी, ब्रांच वाइज कट ऑफ क्या रहेगी, course वाइज कट ऑफ क्या रहेगी। तो इन सब के बारे में इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं Supreme Court के केस के बारे में। तो Supreme Court में ग्रुप ऑफ स्टूडेंट ने केस किया है कि जो एन बी ई ने रिजल्ट डिक्लेयर किया है उसमें काफी सारी खामियां हैं। यानी कि एक तो सबसे बड़ा यह है कि एन बी ई ने कोई आंसर की जारी नहीं किया और स्टूडेंट्स के जो आंसर के मार्क्स आ रहे हैं वो एन बी ई के स्कोर में कम आ रहे हैं, लेकिन जब उन्होंने घर आके आंसर मैच किए हैं बुक्स वगैरह से तो उसमें उनके आंसर के सही जवाब आ रहे हैं। अभी गलत कौन सा क्वेश्चन हुआ है, कौन से क्वेश्चन के आंसर काटे गए हैं, तो ये बिल्कुल क्लियर नहीं है। तो इसको लेकर भी Supreme Court में केस किया गया है कि आंसर की जारी की जाए, साथ ही क्वेश्चन पेपर भी जारी किया जाए ताकि किस क्वेश्चन के कौन से आंसर दिए गए हैं ये क्लियरिटी हो सके। एन बी ई ने अभी आंसर की जारी नहीं किया है, उसकी वजह से स्टूडेंट अभी असमंजस में है और इसी को देखते हुए ये Supreme Court में केस फाइल हुआ है। तो पहला Matter तो ये है कि आंसर की जारी करने के लिए रिक्वेस्ट की गई है। दूसरा Matter यह है कि नॉर्मलाइजेशन को लेके स्टूडेंट के स्टूडेंट को काफी कंफ्यूजन है कि ये जो नॉर्मलाइजेशन सिस्टम अडोप्ट किया है, ये नॉर्मलाइजेशन सिस्टम अडोप्ट करने की बजाय रैंक इतनी ज्यादा इंक्रीज हो गई है कि जो एक मार्क्स पे रैंक होनी चाहिए थी जो प्रीवियस ईयर में हुआ करती थी वो रैंक नहीं आ रही है। यू जी की तरह पी जी में भी अभी बार रैंक में इस प्रकार का इंक्रीमेंट देखने को मिला है कि बहुत ही ज्यादा रैंक आ रही है मार्क्स के ऊपर। तो नॉर्मलाइजेशन का भी क्लियर किया जाना चाहिए किस प्रकार से ये नॉर्मलाइजेशन सिस्टम यूज किया है, क्योंकि एक से ज्यादा शिफ्ट होती है तो उसमें नॉर्मलाइजेशन सिस्टम ही यूज किया जाता है। एक शिफ्ट में पेपर ईजी होता है तो दूसरी शिफ्ट में पेपर हार्ड होता है, तो इनको देखते हुए नॉर्मलाइजेशन सिस्टम यूज किया जाता है। तो वो नॉर्मलाइजेशन सिस्टम कैसे यूज किया गया है और इस नॉर्मलाइजेशन सिस्टम में क्या कोई कमी है, इसकी वजह से रैंक इतनी ज्यादा गई है, या फिर ये नॉर्मलाइजेशन सही है या नहीं, इसकी क्लियरिटी के लिए ये Supreme Court में केस किया गया है। तो ये मेनली दो ही Matter हैं जिनके कारण ये Supreme Court में ग्रुप ऑफ स्टूडेंट द्वारा पी जी के लिए ये केस दायर किया गया है। अब इसकी नेक्स्ट हियरिंग कब होगी, तो इसकी नेक्स्ट हियरिंग नेक्स्ट वीक में हो सकती है। अभी ये केस फाइल हुआ है रजिस्टर में, रजिस्ट्री में ये केस रजिस्टर हुआ है और इसकी जो नेक्स्ट हियरिंग है वो नेक्स्ट हियरिंग नेक्स्ट वीक में होने की पॉसिबिलिटी है। तो जो भी इसका अपडेट रहेगा हम आपको बता देंगे, जो भी अपडेट रहेगा, क्या अपडेट है, कब इसकी डेट है। साथ ही साथ मैं आपको बता दूं कि जो Supreme Court में केस हुआ है ये ये एन बी ई रिजल्ट के रिगार्डिंग हुआ है। अभी इसमें ऐसा कुछ नहीं कहा गया है कि counseling पर स्टे वगैरह के बारे में, ये तो Supreme Court में ही डिसीजन लिया जाएगा।
अब सबसे बड़ा सवाल ये उठता है कि आपको आपकी रैंक पर कौन सा कॉलेज मिलेगा, कहां पर आपको कॉलेज मिल सकता है, कौन सी बेस्ट ब्रांच मिल सकती है, कितनी रैंक पर मिल सकती है और क्या मार्क्स पर मिल सकती है, कौन सी कैटेगरी में। तो ये जानने के लिए हमने आपके लिए बुक तैयार की है और इस बुक की मदद से आप अपने counseling आसानी से करवा सकते हैं। इसमें पहले मैं यू जी की बुक लिखते आ रहा था, लेकिन इस साल से पी जी की बुक भी पब्लिश की है। ये आपके लिए काफी फायदेमंद रहेंगी अगर आप पी जी में admission देख रहे हैं तो। इससे आपको एक आइडिया लग जाएगा कि आपको कौन सी ब्रांच बेस्ट मिल सकती है, कितनी रैंक पर कौन सी ब्रांच किस स्टेट में कौन सी कॉलेज मिल सकती है, क्योंकि अभी आपके पास में रैंक आ चुका है। तो इसके लिए मैं आपको पूरा प्रोसीजर समझा देता हूं कि कैसे आपने चेक करना है और क्या क्या फैसिलिटी इस बुक में अवेलेबल है। मैं सोचता हूं ये बुक आपके लिए काफी हेल्पफुल रहेगी इसमें। तो ये जो counseling गाइडेंस है इसमें all india quota के बारे में समझा रखा है। all india quota के बारे में इसमें सब कुछ समझा रखा है। all india quota के साथ साथ सेंट्रल यूनिवर्सिटी जैसे दिल्ली यूनिवर्सिटी है, ए एम यू है, बी एच यू है और इसमें साइकेट्री रांची है, तो ये इन सब के बारे में समझा रखा है। साथ ही साथ डी एन बी के बारे में भी बहुत अच्छी तरह से इसमें समझाया है। इसमें M D, M S, diploma courses, D N B diploma, इन सब के बारे में अच्छी तरह से समझाया है। अब इसमें क्या क्या समझाया है वो मैं आपको यहाँ पर ब्रीफली बता देता हूँ, आपको कैसे कैसे इससे फायदा हो सकता है। इसमें एक तो सबसे पहले counseling के बारे में समझाया गया है कि आपको counseling कैसे करवानी है, कौन कौन सी counseling होती है, किस प्रकार से counseling करवानी है। इसमें प्रीवियस ईयर की मार्क्स वर्सेस रैंक दे रखी है कि कितने साल पर कितनी मार्क्स पर कितनी रैंक थी, तो ये प्रीवियस ईयर का इसमें डाटा दे रखा है। इसमें लिस्ट दे रखी जो एम सी सी द्वारा कौन कौन से एम डी, एम एस और डिप्लोमा course में admission करवाया जाता है। इसके बारे में आपको जानकारी बहुत ही जरूरी है, क्योंकि कौन कौन से course हैं, कौन कौन सी ब्रांच हैं जिनमें आपको admission मिल सकता है और एम सी सी द्वारा इसकी कौन कौन से ब्रांच में counseling करवाई जाती है, admission दिया जाता है। ऐसे ही डी एन बी course के लिए है लिस्ट इसमें कि ये ये course डी एन बी course हैं जो एम सी सी द्वारा ऑफर किए जाते हैं। इसमें इसके बाद में all india quota की seat मैट्रिक्स दी गई है, एम एस, एम डी, डिप्लोमा और ये डी एन बी के लिए भी seat मैट्रिक्स दी गई है। ये स्टेट वाइज बॉन्ड डिटेल दी गई है, स्टाइफंड दिया गया है, स्टाइफंड, एनुअल fees दी गई है all india quota की, सेंट्रल यूनिवर्सिटी की और डी एन बी कोटा की। तो इस प्रकार से इसमें ये सारी चीजें दी हुई हैं। अब इसमें लास्ट कट ऑफ दी गई है कैटेगरी वाइज। इससे आप ये आइडिया लगा सकते हैं कि आपको कौन से स्टेट में लास्ट में कौन सा कॉलेज मिल सकता है किस कैटेगरी में। ये एक लिस्ट आपके लिए बेनिफिशियल है यहाँ पर।
इसके बाद हर एक ब्रांच की category wise, college wise, round wise cut off दे रखी है। यहाँ पर राउंड वाइज कट ऑफ दे रखी है, जिससे आप आइडिया लगा सकते हैं कि आपको इस कैटेगरी में, इस राउंड में यहाँ पर admission मिल सकता है, क्योंकि पिछली रैंक में और इस रैंक में seat मिलने पे सेम सा ही प्रोसीजर होगा, यानी कि ज्यादा डिफरेंस नहीं आएगा। तो इससे आप आइडिया लगा सकते हैं कि आपको कहाँ admission मिल सकता है। अब आप देख कैसे सकते हैं, ये क्या क्या देख सकते हैं ये मैं आपको बताऊं। अब देखो यहाँ seat मैट्रिक्स दे रखी है all india quota के लिए, seat मैट्रिक्स है यहाँ पर M D, M S, diploma courses के लिए। इसके बाद में इस प्रकार से स्टेट वाइज बॉन्ड डिटेल दे रखी है, कौन से स्टेट में बॉन्ड है कौन से में नहीं है एमडी एमएस के लिए, ये सारी डिटेल दे रखी है। अब इसमें स्टाइफंड दे रखा है, एनुअल fees कितनी है, तो ये भी सारा इसमें सब कुछ समझाया गया है। अब इसमें stipend, annual fees central university के लिए दी गई है, डी एन बी कोटा के लिए दी गई है, यानी कि हर एक ब्रांच के लिए इसमें सब कुछ समझाया गया है। इसमें अब सभी ब्रांच के लिए इसमें कट ऑफ दी गई है, सभी कैटेगरी के लिए और सभी राउंड में। देखो ये कट ऑफ इस प्रकार से दी गई है, आ, मैं आपको यहाँ पर ये समझा देता हूँ। जैसे कि मान लो वर्धमान महावीर है, कैटेगरी यहाँ ओपन है, इससे नीचे ओबीसी, ईडब्ल्यूएस सभी कैटेगरी की, ओपन कैटेगरी की एमडी रेडियो डायग्नोसिस में वर्धमान में first round में ऑल इंडिया रैंक थर्टीन गई थी, पिछले साल का ये है। second में कोई कॉलेज अलॉट नहीं, थर्ड में कोई, क्योंकि आगे seat वैकेंट ही नहीं होके आई है इन कॉलेजेस में। तो आप ये भी आइडिया लगा सकते हैं कि इनमें जो फर्स्ट में कॉलेज मिल जाती है टॉप की, वो कॉलेज मिल जाती है, बाद में कॉलेज नहीं मिलती है। तो इस प्रकार से आप एक आइडिया लगा सकते हैं आपकी रैंक क्या है, उस रैंक पर जैसे कि मान लो आपकी रैंक थर्टी टू है तो इस रैंक पर ये ये कॉलेज मिल सकते हैं, इससे नीचे ये कॉलेज मिले हुए हैं तो वो तो आपको मिल ही जाएंगे, इससे ऊपर भी ये कॉलेज हैं और आपका ये कॉलेज आ रहा है। इसमें first round में ये कॉलेज मिला था, second में इतना डिफरेंस रहा था, फर्स्ट में वन थर्टी टू, second में वन एटी फाइव, थर्ड और फोर्थ स्टेप में मिला नहीं था, क्योंकि ये टॉप कॉलेज हैं तो आगे seat इनमें वैकेंट रहती नहीं है। तो इस प्रकार से आप एक आइडिया लगा सकते हैं, पूरा सभी ब्रांचों का आइडिया लगा सकते हैं। ये तो मैंने आपको एक एमडी रेडियो की बताई है डायग्नोसिस की। इस प्रकार से ओबीसी कैटेगरी में भी इसी प्रकार से सेम दे रखा है, तो इस ओबीसी कैटेगरी में भी देख सकते हैं। और इसके बाद में दूसरा जैसे रेडियो डायग्नोसिस में डिप्लोमा है तो डिप्लोमा में ओपन कैटेगरी की कौन सी कॉलेज में क्या कट ऑफ रही थी, ये सारा सब कुछ इसमें समझाया गया है। तो इससे आप एक आइडिया लगा सकते हैं कि आपको कौन सी ब्रांच मिल सकती है, कौन से स्टेट में मिल सकती है, कौन सी कॉलेज मिल सकती है, वो पिछले साल first round में कितनी रैंक पर मिली थी, जो पिछले साल मिली थी वही इस बार भी मिलने की, क्योंकि रैंक में फर्क नहीं पड़ता है, रैंक थोड़ा बहुत ही फ्लक्चुएट होता है, इसमें ज्यादा फर्क नहीं पड़ता है।
अब मैं जैसे कि मान लो मैंने यहाँ डिप्लोमा रेडियो डायग्नोसिस का ओपन कैटेगरी का बताया है, यहाँ पर ओपन कैटेगरी की ये कट ऑफ डी एन बी कोटा के लिए है, ये डिप्लोमा कोर्सेज के लिए है। तो इस प्रकार से आप इसमें देख सकते हैं, एक पूरा कैलकुलेशन निकाल सकते हैं, एक व्हाइट पेज पर लिख सकते हैं आपकी मेरे को इन इन ब्रांच में ये ये कॉलेज मिल सकती है। ये बुक आपके लिए काफी बेनिफिशियरी शामिल होगी इसमें। अब इसमें पीडियाट्रिक्स में देखते हैं हम ओ बी सी कैटेगरी में, इसी प्रकार से इसमें भी सारा समझाया गया है, first round, second round, third round. तो ये मैं आपको एक एग्जांपल दे रहा हूं, बाकी इस बुक में बहुत कुछ है। आपको डी एन बी कोटा में देखना है, आपको ऑर्थो में देखना है, ओपन कैटेगरी में कौन सी रैंक पर कौन सा कॉलेज मिला हुआ है। ये बुक मैंने बड़ी मेहनत से बनाई है दोस्तों, और एक ही जगह आपको सब कुछ मिल रहा है। कहने का मतलब आपको सारे राउंड एक ही जगह मिल रहे हैं, कैटेगरी एक ही कैटेगरी में कौन से कॉलेज में क्या कट ऑफ रही है। जैसे कि डिप्लोमा है टी बी एंड चेस्ट इसमें है, फैमिली मेडिसिन में है, तो ये सारी की सारी कट ऑफ दी गई है, जिससे आप एक आइडिया लगा सकते हैं। जैसे M C H neuro surgery six year course है और direct six year neuro surgery का इसमें ओपन कैटेगरी में ही seat होती है। तो ये सारा सब कुछ इसमें समझाया गया है। तो कट ऑफ से आप एक आइडिया लगा सकते हैं कि आपको कौन सी कॉलेज मिल सकती है, कौन सी कैटेगरी में, कौन से स्टेट में कौन सी ब्रांच मिल सकती है, जिसकी fees क्या होगी, ये सारा सब कुछ समझा दिया है, जिससे आप पूरा एक आइडिया लगा सकते हैं इस बुक से। अब counseling प्रोसेस भी दिया गया है इसमें, first round की कंडीशन क्या है, कितनी fees जमा होगी, कैसे कैसे आपको counseling करवानी है, इस फ्लो चार्ट से भी समझा दिया गया है कि ऐसे ऐसे आपको first round में ज्वाइनिंग से फ्री एग्जिट है, कोई नुकसान नहीं होगा। second राउंड में आपको ज्वाइन करनी पड़ेगी, नहीं तो सिक्योरिटी मनी का नुकसान है। तो इस प्रकार इसमें सारा first round में क्या कंडीशन है ये पॉइंट वाइज मैंने सब कुछ समझा रखा है, जो आपको कहीं नहीं मिलेगा इस बुक के अलावा। जो मैं यूजी की बुक लिखता था वो स्टूडेंट के काफी हेल्पफुल रहती थी। इसी विचार काफी स्टूडेंट का मेरे पास में ऐसे कमेंट्स आ रहे थे, क्योंकि दो हज़ार सोलह से मेरे साथ बच्चे जुड़े हुए हैं, तो उनका अभी mbbs कंप्लीट हो गया है, वो पीजी के admission सर्च कर रहे हैं, तो उनके लिए ये बुक काफी हेल्पफुल रहेगी। और उन्होंने मेरे को कमेंट्स लिख के काफी बार बोला है कि सर जिस प्रकार से आप यूजी की बुक लिख रहे हैं इस प्रकार से पीजी की बुक भी पब्लिश कीजिए ताकि हमारे को फायदा हो सके। अब इसको डाउनलोड करने के लिए आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स से डाउनलोड कर सकते हैं। जैसे ही मोर पर क्लिक करेंगे आपको इन बुक्स का लिंक मिल जाएगा। यहाँ पर जैसे यहाँ मैंने ऊपर ऊपर पीजी की बुक का लिंक दे रखा है, ये जो मैंने आपको सब कुछ समझाया है वो पीजी की बुक में मिल जाएगा, और ये नीचे यूजी की बुक का लिंक दिया गया है। इसको आप हमारी वेबसाइट है W W W dot Chopra education dot in से भी डाउनलोड कर सकते हैं। जैसे ही आप इस लिंक पर क्लिक करेंगे तो आप डाउनलोड पेज पर पहुंच जाएंगे, तो वहां से आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं। तो ये जानकारी थी इस बुक के बारे में, ताकि आप पीजी की counseling अच्छी तरीके से करवा सकते हैं, आपको हर चीज का नॉलेज हो सके, कौन सी कॉलेज आपको कितने मार्क्स पर कहां पर मिल सकती है, कितनी रैंक पर मिल सकती है, ये सारा सारा आपको आइडिया हो जाएगा इसमें। तो बाकी अपडेट्स के साथ में आपसे फिर से मुलाकात होगी, जैसे ही counseling स्टार्ट हो जाएगी मैं आपको इन्फॉर्म कर दूंगा। तो मिलेंगे नई अपडेट के साथ नए वीडियो में, आपसे फिर से मुलाकात होगी। तब तक मैं Harsahay chopra आपसे लेता हूं विदा। जय हिंद।